एक साइकलोजिस जो सिरियल खिलर वेगरा से डील करती है वो एक स्टेंजर से मिली उससे मिलने के बाद उसके साथ डिस्टर्बिंग चीज़े होना स्टार्ट हो गया अब इस सब के पीछे कौन है या आज के हमारी मुवी नेवर टॉक टू स्टेंजर इन 1995 की एक साइकलोजि करता है तो ब्लीज लाइक और कमेंट जरू कर दीजे अब बिना किसी तरीके एक्स्प्राइशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारी मेन क्यारेक्टर सेरा जो एक साइकलोजिस्ट है एक सीरियल किलर के साथ बात कर रही थी सेरा ने का तुम्हें एक टीन किलर को मल्टिवर्बसनेट्री डिसोर्टर की बिमारी है एक अंफर्म करने के लिए यहां वो आई हुई थी किलर कहता है मुझे कुछ आवाज से सुनाई देती है जो मुझे कुछ करने के लिए खहती है कभी-कभी टीवी से कभी-कभी वाल्स में से सेरा का टाइम खतम हो और यहां से हो चली जाती है किलर इस पर चेट गया था इसके बाद सेरा अपने फ्रेंड क्लिफ के साथ जो एक आर्टिस्ट है उसका एक्जिबिशन देखने के लिए आई हुई थी यह एक्जिबिशन बॉन्डेज या उस ताइप की कुछ दर्दनाक फोटोस का है सेरा ग पर देखरते करते ही यह दोनों घर आ गये सारा का फ्रेंड क्लिफ उसका नेबर भी है वो सेरा को स्मेल करता है कहता है आज तुम्हारे खुचब बहुत ही अच्छी आ रही है उसके साथ इंटिमेट होना चाहता था सेरा कहती है तुम मुझे फ्रेंड की तरह ही लगते हो ख्लिफ ने कहा जब तुम यहां मुग हुई थे तब हम दोनों इंटिमेट हुए थे तब तो में तुम्हारे फ्रेंड की तरह नहीं लगा था सारा ने डोर बन करकर इस बात को टाल दिया इसके बात नेक सिन में किलर का लॉयर सारा के पास आया हुआ था शैरा ने अब तक किलर के बारे में जज्जमेंट दिया नहीं है तो इस वज़े से उसका लोयर बहुत ही घुसा था सारा अपने आपको explain करते हैं इस शायद उसे भूलने की विमारी है या उसे multiple personality disorder भी हो सकता है जब तक मैं sure नहीं तब तो मैं कोई भी जज्जमेंट नहीं देने वाली है वो गुछ से में यहाँ से चला गया रात में सारा अपने लिए ड्रिंग बाय करने के लिए आई हुई थी उसने बॉटल ली तब इस ट्रेंजर ने उससे कहा कि सही चॉइस नहीं है इसके अलावा तुम कुछ और ट्राय करो इन दोनों को ड्रिंग्स के बारे में बहुत ही किसी शॉप में मिलता है टोनी गहता है पहचाना मेरा नाम टोनी हम में सेक्षन में मिले थे टोनी ने कहा कि मैं यूजूली ऐसा कुछ भी करता नहीं पर इस टाउन में मैं नया हूँ और मुझे फ्रेंज की जरूरत है सारा कहती है तो किसी और को फ्रेंड बना लो टोनी न ने ऐसा कुछ भी नहीं कहा सारा पूछती है तुम्हारे पास की वाइन की सियर की है कहता है कि 61 की सारा पूछती है क्या तुम्हें लगता है क्या एक वाइन से तुम मुझे इंप्रेस कर सकते हो टोनी ने कहा कि मुझे लगता है कि तुम ऐसी औरत हो जिसे जीतना पड़ता है सारा के बात अच्छी लगी वो बाहर आकर टैक्सी लेती है तो टोनी अपनी बाइक लेकर उसके पास आया कहता है अब हाव भी कह दो सारा के पास टाइम नहीं था पर उसने अपना नंबर उसे दे दिया कहा कि मुझे कॉल करना सारा जब घर पर आई तो उसके फादर उसे मिलने के लिए आय हुए थे उन्हें अंदेरे में देखकर वो डर कही थी सारा के अपने फादर के साथ रिलिशनशिप अच्छे नहीं है वोने फादर भी नहीं बुला दिये फादर चाहते थे कि आज रात में मिल सकते है पर प्लीश पहले मुझे कॉल किजिएगा उसने फादर को मॉटेल के लिए पैसे दे दिये और वहाँ से निकाल दिया रात में सारा के नेवर उसके पास आया वो एक लटकी के साथ था तो उसे वाटका चाहिए था सारा कहती कि मेरे पास नहीं है नेवर कहता है मैंने तो तुमारी फ्रीज में देखा था वो खुद गया और लेकर आया सारा इस बात से सप्राइस थी ये बहुत ही अच्छी डिटेल है जिसे आप याद रखिए मूवी के लास्ट में सब कुछ क्लेयर होगा एक्जाम ऑनलाइन है तो उसमें भी आ सकता है नेवर घर में ही था तभी सारा को टोनी का कॉल आया उसे अपना पता देकर सारा को वहाँ बुलाया सारा का नेवर इसके बारे में उसे पूछ रहा था सारा फिर टोनी से मिलने के लिए उसके पूरा नहीं से बिल्डिंग में बहुच ये टोनी ड्रिंग लेकर रेडी ही था सारा ने कहा तुम मेरे लिए बहुत ही बुरे हो सब कुछ सही चल रहा था और नेक्स सेकर में मैं एक स्ट्रेंजर के साथ ड्रिंक कर रही हूँ इसके बाद इन दोनों ने बहुत सारी बाते किये सैरा अपने एक्स बॉइफ्रेंड के बारे में टोनी को बताती है कहती है कि वो अचानक से गायब हो गया उसने कोई भी लेटर नहीं छोड़ा कोई भी कॉंटेक्ट नहीं किया वो अभी उस वर बहुत ही ज़ादा गुस्सा है सैरा के नेबर का मानना था कि अब एक साल हो चुका है उसे मुवाण करना चाहिए अब यही करने की कोशिश वो टोनी के साथ कर रही है सैरा पुछती है तुम करते क्या हो वो कहता है कि मैं सेक्यूरिटी कंसल्टन्ट हो सैरा ने कहा तुम्हारे साथ होते वक्त मुझे बहुत ही सेफ लगता है आगे सैरा अपने बच्पन के बारे में बताती है उसने कहा कि जब वो छोटी थी तब ही उसकी मदर की कार एक्सिडन में डेथ हो गई थी उसके फादर का सेल्स का जॉब था तो हमेशा घूमते रहते थे वो अपने एंड के पास ही बड़ी हुई है ये सब बात ये करकर सेरा को इंबारस लगा टोनी कहता है तुम्हें कंट्रोल में ना होना इन सब चीज़ों के बारे में बात करना ये सब सूट करता है इसके बाद इन दोनों ने एक दूसरे को किस किया और एक दूसरे की बाहों में ही सो गए सुबा होने पर एक दूसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है इसके बाद नेक सेन में सैरा फेस से किलर के पास आई हुई थी वो उसे बुछती है कि लास सेशन में तुम आवाजों के बारे में बात कर रहे थे इस बार किलर ने कहा कि मुझे कोई भी आवाज ये सुनाए नहीं देती वो कहता है तुम मुझे फ्रेम करना चाहते हो तुम अपनी साइड चूस कर लो एक तो तुम मेरे साइड पर हो या मेरे खिलाफ यावर वो बहुत ही गुसा हो गया था इंडारेक्ली उसे धमकी दे रहा था आज सारा जब घर पर पहुझे तो उसके घर पर मुर्जाय हुए फुलो का गिव्ट भेजा हुआ था इस बात से वो डिस्टब हो गई रात में सारा और टोनी फेल से मिले टोनी सारा के लिए शुटिंग का गेम खेल कर उसे जीराफ गिव्ट देता है सारा पुछती है तुम्हारी इतनी शुटिंग अच्छी कैसी है वो गहता है कि मैं पहले पुलीस हुआ करता था सारा को बात बहुत सप्राइजिंग लगी यूशने बात उससे चुपाई थी वो सारा को गहता है तुम भी शुटिंग ट्राइ करो वो मना कर रही थी पर फिर भी टोनी ने उसे फोर्स किया शुटिंग करते वक्त अपने बच्छबन की याद सारा को आई अचानक से वो बेहोश हो जाती है टोनी उसे अपने घर पर लेकर गया था सुबा होने पर उसके लिए उसने टीवी बनाई सारा को टोनी के साथ होना अब अचाना से गलत लगता है उसने कहा कि अब मैं जा रही हो टोनी ने पहचान लिया कि उसे इंडारिकली ब्रिक अप कर रही है उस पर चिट गया कि उमें करती क्या हो हमेशा मेरे साथ पुश पुल पुश पुल खेलती रहती हो इन दोनों की fight होगी और सारा यहाँ से चली जाती है थोड़ी देर में सारा ने अपना mind change कर लिया वो फिर से टोनी के पास वापस आई ये दोनों intimate हो जाते है कर अने बर सारा को एक note मिला न्यूस्विवर की एक page का एक number था ये सारा देखती है तो इसमें सारा की date के बारे में लिखा हुआ था इन सब बातों से disturb हो गए उसे लगा कि killer ही ये सब करवा रहा है जाकर वो killer के lawyer से बात करती है वो कहती है तुम मिलकर मेरी harassment क्यों कर रहे हो lawyer कहता है इसमें मेरा कोई भी हाथ नहीं है अगर killer ने ऐसा किया होता तो उसने मुझे बता दिया होता सेरा कहती है उसे multiple personality disorder है उसने शायद ये खुद किया है पर उसे याद भी नहीं इसके बाद next day सेरा की घर पर ये टोनी आया हुआ था ये दोनों मिलकर cooking करते हैं cooking करते करते पहन में आग भी लग गई थी दोनोंने मिलकरे बुझाए बहुत सारा तमाशा खड़ा हुआ पर ये दोनों इस बात को enjoy करते हैं टोनी को सारा के साथ होना ये बहुत अच्छा लगता है अचानल से सारा को उसके father का call आ जाता है ये Christmas के बारे में उससे पूछ रहे थे सारा कहती है कि मैं आप से बात में बात करूंगी टोनी ने नोटिस किया कि अपने father से बात करते हैं डिस्टर्ब हो गई थी उसने कहा कि अगर तुम चाहो तो Christmas में मैं तुमारे साथ रह सकता हो तुम सपोर्ट करने के लिए सारा नहीं चाहती कि उसके father से मिले टोनी कोई अजीब लगता है टोनी ने घर में ही सारा के ex-boyfriend की photo नोटिस की उसको गायब होए एक साल हो चुका है पर फिर भी उसके घर में photo क्यों है इस बात को लेकर टोनी अफसेट हो गया सारा कहती है इस photo को रखना में भूल गई थी इन चोटी-चोटी बातों को लेकर तुम उसे fight मत करो टोनी भी इस बात को ignore कर देता है अगली दिन जब सारा face से काम से वापस आई तो उसकी cat को मार कर उसे gift कर दिया गया था इस बात से वो बहुत ही ज़ादा डर गई और पुलीस के पास आती है पुलीस officer के पास बहुत सारे cases थे तो उसे help नहीं करता कहता है तो एक private directive hire कर लो ऐसे cases में उस तुमें ज़ादा help कर सकते है सारा उस पर भी गुस्सा हो गई आज उसे टोनी के सारे की बहुत ज़रूरत थे उसे वो call नहीं कर पाई क्योंकि वो out of town था morning में टोनी सारा की घर पर आया पर सारा कहती है अब बात करने के लिए अच्छी timing नहीं है उसे वहाँ से कटाना चाहती थे टोनी मानता नहीं और घर में आ जाता है घर में already सारा का नेवर था गुस्सा होकर बुच्छता है कि ये क्या यहाँ कर रहा है सारा ने कल रात के बारे में उसे सब कुछ बता है गयती है कि as a friend मेरे पास आया हुआ था टोनी गुस्सा होकर नेवर को वहाँ से निकाल देता है सारा टोनी पर अब भी ट्रस्ट नहीं करती उसे लगता है कि क्या टोनी नहीं उसे भीजी उसे फुलो के बारे में भी वही लग रहा था टोनी ने बात पहचान ली उसे गंफरन करता है सारा उसके बारे में इसा सोचती है तो उसे बहुत ही बुरा लगा कहता है शायद तुम मुझे पर ट्रस्ट कर बाती है हर्ट होकर वहाँ से ओचला गया नेक्सिन में हम देखते हैं सारा ने प्राइवेट इंवेस्टिकेटर हायर कर लिया है वो इसके हेल्प से टोनी पर नज़र रखेगी जब नेक्स टाइम वो टोनी के साथ डेट पर आई हुई थी इस बार वो प्रापर शुटिंग के लिए चलते है टोनी कहता है तुम तो गन से बहुत ही डरा करती थी सारा ने कहा कि अब नहीं डरूंगी सारा चाहती तो है कि ओ टोनी पर ट्रस कर पाई तो उसे बुश्थी है मैं कैसे सीख सकती हूँ टोनी कहता है कि अब मैं बिना किसी डर की नीचे गिरूंगा मैंने अगर सल्शुच में ऐसा किया इसका मतलब है मैं तुम पर ट्रस करता हूँ टिक टॉकर्स की तरह, सैरा को भी एक करने के लिए कहता है, सैरा भी उस पर पुरा ट्रस करकर नीचे गिर गई, और टोनी ने उसे बचा लिया, टिक टॉकर्स की तरह, आज इन्होंने अपना दिन बहुत याचे से स्पेंड किया था, खुश थे, तो रात में इंटिमेट हो जाते है, अब टोनी फिर से अपने कुछ काम के लिए आउट आफ टाउन जा रहा था, तो सैरा का डिरेक्ट्व उस पर नज़र रखता है, उसने कहा कि मैं किसी अलग टाउन जा रहा हूँ, पर वो एलबनी गया, सैरा का टाउन, यह सब बाते डिरेक्ट्व उसे बता देत है, वहाँ जाने पर टोनी एक और और उसकी बच्चे से मिला, डिरेक्ट्व सैरा से गहता है, शायद टोनी मैरीड है, इस बात से सैरा बहुत ही जादा हर्ट हो गई, नेक्से में हम देखते हैं, सैरा के घर में कोई इलिगली खुश गया था, यह उसका नेबर नोटिस करत है, वह उसके पीछे हो भागा, जो भी आदमी था, उसने नेबर को बहुत ही जादा इंजूर कर दिया, सैरा को अभी अभी टोनी के बारे में पता चला है, तो उसके घर पर वो पोश्चती है, घर पर पोश्चने के बाद, उसकी सारी जिज़े उसने चेक किये, जिसमें उ फिर से फ्लैश बैक में याद आता है, उसकी मदर की डेद सीडियों से नीचे गिर कर हुई थी, वो इस बात से डिस्टब हो गई, थोड़ी देर में टोनी यहाँ पोश्च गया, सैरा कहती है, मुझे अचानक से काम याद आया, वहाँ से वो चली जाती है, सैरा जब घर प पुलिस को कॉल किया, पुलिस ने उसके नेवर के साथ भी जो हुआ, यह सो उसे बता दिया, पुलिस कहती है, कोई तुम्हें मारने की कोशिश कर रहा था, सैरा कहती है, कि आपको जाकर टोनी से बात करनी चाहिए, वो जब घर पर आई, तो टोनी और इडिडी उसके घर प उसे रोक लेता है, तोनी ने कहा, मुझे तुमसे बात करनी है, वो उसके साथ ब्रेक अप कर लेता है, सैरा कहती है, प्लीज मुझे मारो मत, वो डर गई थी, वो अपने परस के पास गई, तोनी को लगा, कि वो गन निकाल रही है, तो टोनी ने अपनी गन भी निकाल ली, स चुली सारा के एक्स बॉइफ्रेंड ने टोनी को हायर किया था पता करने के लिए कि उसके ब्रेदर को हुआ क्या तोनी कहता है मुझे सच सच बता उसके साथ हुआ क्या था सारा कहती है हम दोनों की भी जो भी था ऐसा जोट था टोनी कहता है कि बिल्कूल भी नहीं मैं तुम उसे बहुत प्यार करता हूँ सारा कुछ भी बात पर बिलिव नहीं करती उसे लगता है कि उसके साथ जो भी हो रहा था इसके पीछे टोनी ही था टोनी कहता है चोलो में तुमें कुछ दिखाता हूँ उसने सारा पर नज़र रखने के लिए हर जगा पर कैमेरे लगाया हुए थे इस कैमेरे में दिखाई देता है इस एरा के घर पर जो आया हुआ था उसके साथ जो भी हो रहा था योग खुद कर रही थे एक्चुली उसे multiple personality disorder है इसका मतलब है अचानक से उसकी personality change हो जाती है इस change के टाइम में वो जो भी करती है उसे खुद को पता नहीं होता ये बात जानकर सारा बहुत ज़्यादा डिस्टरब हो गए तब उसके फादर उसे विजिट करने के लिए आ गए उनके शूर्स की आवा सारा को trigger pull करने में help कि पुलिस को लगा था ये सिर्फ एक accident है ये सब याद करकर सारा को चकर आ गई उटने पर अपनी मदर के बारे हम बात कर रही थे उसके फादर कहते हैं वो सिर्फ एक accident था सारा कहती कि अब मुझे सब कुछ याद है तुमने ही मेरी मदर का murder किया था हर मेरे कमरे में आकर तुम मुझे abuse किया करते थे इसी वज़े से मेरी आर्ण मुझे उसके साथ लिकर गई वो चिट गई थी तो उसने अपनी गन निकाली तोनी उसे शान रहने के लिए कहता है उसने का मैं अपनी ग्राउंड पर रख रहा हूं तुम भी ऐसा ही करो तोनी ने तरह ही मुझे जूट कहता था अपनी फादर की वज़े से हर आदमी को हेट करती है इसके बाद उसने फादर को भी मार डाला जल्दी से सारा घर वो क्लीन कर देती है अपने खिलाफ कोई भी सबुत नहीं रखती है अपने आप से कहती है तुम्हें इसके बारे में कुछ भ भी कहती है पुलीस को यह सब सच लगा और उसे छोड़ देते हैं इसके बाद नेक्सीन में सारा मल्टिबल परसनलेटी पर एक लेक्चर दे रही थी वो कहती कि जब भी बच्पन में बहुत बड़ा ट्रामा हो गया हो इस बात को छोटे बचे हैंडल नहीं कर पाते हैं इस इस दरीके से यह मूवी हमें गेज करता हुआ छोड़ कर चली जाती है यह मूवी एक बहुत ही डिंजरस क्यरेक्टर की ग्लीम्स थी है मूवी में हमने देखा था कि सारा के फ्रीज में अलकोल थी उसे पता भी नहीं था इसका रेजन यही है कि इसे मल्टिबल पसनलेटी इसी पॉइंट के साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज एसे लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मूविस लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोडिवेशन आइकोन दावने मत भूलेगा हम वेशे मिलेंगे और एक नमो के साथ तब देले थैंक्यू आप अपने आपका खैल रखिये